Dosto ish video maine मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने Computer Mein Apps Ko Screen Per Kaise लेकर आएँ। अगर आपने अपने कंप्यूटर या Laptop में कोई ऐप डाउनलोड किया है और वो आपकी Screen पर शो नहीं कर रहा है तो उसको Screen पर कैसे लाना है, चलिए मैं आपको बताता हूं। तो चलिए देखते हैं क्या करना होगा। अगर आप अपने कंप्यूटर के जो बाय डिफ़ॉल्ट ऐप्स आते हैं उसको Desktop पर लाना चाहते हैं, जैसे कि रिसाइकिल बिन हो गया, कंट्रोल पैनल हो गया, my computer हो गया, इन सभी ऐप्स को अगर आप Screen पर लाना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना है, Desktop पर माउस का राइट बटन दबाइए। अब यहाँ पर आपको नीचे पर्सनलाइज का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे आप पर्सनलाइज पर क्लिक करेंगे तो अब आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा थीम्स का, यहाँ थीम्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा Desktop app icon सेटिंग्स, यहाँ देखिए Desktop app icon सेटिंग का ऑप्शन है, अब आप इस पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार का एक छोटा सा पेज ओपन होकर आ जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको ये सारे ऐप्स मिल जाते हैं जो Computer में बाय डिफ़ॉल्ट आते हैं विंडोज़ के साथ, जैसे कि this PC हो गया, नेटवर्क सेटिंग हो गया, रिसाइकिल बिन हो गया, कंट्रोल पैनल। तो आप जो जो Screen पर लाना चाहते हैं जिस जिस ऐप को, उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे यहाँ पर कंप्यूटर को मैंने सिलेक्ट कर लिया है, रिसाइकिल बिन सेलेक्ट है, कंट्रोल पैनल को भी मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। फिर यहाँ नीचे ऑप्शन है allow themes to change desktop icon, यहाँ ऑप्शन है, इसको टिक रखिएगा। इसके बाद आपको यहाँ ओके पर क्लिक कर देना है। जैसे आप ओके पर क्लिक करेंगे तो ये जो सारे ऐप्स हैं वो आपके Desktop पर आ जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंट्रोल पैनल पहले मेरे Desktop पर नहीं था, वो अब यहाँ पर आ चुका है। और बाकी जितने भी ऐप्स हैं, रिसाइकिल बिन या my computer, ये सभी मेरे Desktop पर आ गए हैं। तो ये तो हो गया सिस्टम ऐप्स। अब मान लीजिए आपने कोई ऐप डाउनलोड किया था ऑनलाइन या फिर माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से जाकर कोई ऐप डाउनलोड किया था, वो आपकी Screen पर शो नहीं कर रहा है, तो उसको कैसे शो करना है। जैसे कि यहाँ पर आप देखिए, मैंने फेसबुक डाउनलोड किया है, व्हाट्सएप डाउनलोड किया है, इंस्टाग्राम किया है और टेलीग्राम भी मैंने डाउनलोड किया है, तो ये सब मेरे Screen पर आ रहा है। अगर आपने भी इसी प्रकार से कोई ऐप डाउनलोड किया है वो Screen पर नहीं शो कर रहा है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ देखिए कोने में आपको विंडोज़ का आइकन दिखेगा, इसको स्टार्ट बटन भी बोलते हैं, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर आपको रिसेंटली एडेड का एक सेक्शन मिलेगा। इसमें देखिए बहुत सारे ऐप्स हैं, तो आपने जो भी ऐप डाउनलोड किया होगा वो यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर देखिए स्नैपचैट अभी मेरी Screen पर नहीं है, Desktop की Screen पर, लेकिन यहाँ स्टार्ट वाले में ये देखिए स्नैपचैट ऐप आ रहा है। तो अगर आपका ऐप यहाँ पर शो कर रहा है तो उसको डबल क्लिक करिए और खींचकर Screen पर लेकर आइए और इसको यहाँ पर छोड़ दीजिए। अब ये ऐप आपके Desktop की Screen पर आ जाएगा। अगर यहाँ पर आपका वो ऐप नहीं शो कर रहा है रिसेंटली एडेड में, यहाँ पर अगर आपका ऐप नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, माउस का राइट बटन दबाइए।
फिर से यहाँ आपको पर्सनलाइज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा स्टार्ट का। यहाँ देखिए स्टार्ट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप स्टार्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन है शो रिसेंटली एडेड ऐप्स, तो इसको आप ऑन रखिएगा। अगर ये ऑफ रहेगा तो वहाँ पर ऐप्स शो नहीं होगा। ओके, तो इसको ऑन रखिएगा। इसके बाद जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे विंडोज़ वाले आइकन पर तो यहाँ पर आपके सारे ऐप्स आ जाएंगे। तो यहाँ से खींच कर आप लाइएगा और Desktop पर छोड़ दीजिएगा। तो इस प्रकार से आप अपने Computer या Laptop Mein Apps Ko Desktop Screen पर ला सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।